Good morning everyone, L T Salim Usmani channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं डायबिटिक या sugar या जिसको हम मधुमेह का रोग कहते हैं। तो डायबिटिक होती है वो क्या होती है और किस वजह से हो जाती है, कौन से ऑर्गन से होती है, कौन से हार्मोन्स से रिलीज़ होता है, आज उन सब के बारे में हम जानने वाले हैं। तो फर्स्ट हम बेसिक जानेंगे डायबिटिक। तो डायबिटिक 1550 ईस्वी में सबसे पहले इजिप्ट के मरीजों में पाई गई थी। ये इजिप्ट के जो लोग पेशेंट थे, जब पेशेंट बार-बार यूरिन के लिए जा रहे थे और यूरिन से जाने के बाद जहां वो लोग यूरिन करते थे वहां पे चींटियां बहुत लग जाती थी, तो इसलिए इसका जो खोज की गई थी वो इजिप्ट में की गई थी सबसे पहले 1550 ईस्वी में। उसके बाद हम जानते हैं डायबिटिक होती कैसे है, और आज के टाइम में डायबिटिक इतनी फैल चुकी है कि हर एक तीसरे इंसान को डायबिटिक है। ये बहुत कॉमन रोग हो चुका है। तो इसके बारे में आज हम इस वीडियो में आपको शेयर करने वाले हैं। और फर्स्ट हम जानेंगे जो हमारी बॉडी होती है, तो बॉडी में हमारी शरीर एक सेल से मिलके बना होता है। जो हमारी कोशिकाएं होती हैं, जो टिश्यू होता है, टिश्यू सेल से बनता है और टिश्यू से फिर हमारी बॉडी बनती है। तो उसके बारे में फर्स्ट हमारी बॉडी जो हमारा शरीर हमारी कोशिकाओं से मिलके बना है, तो हमारी बॉडी में जो सेल हैं उन सारे सेल को लिए सेल्स को ग्लूकोज की रिक्वायरमेंट होती है। जो भी हमारी सेल्स की एक्टिविटी होती है, सेल्स का ग्रोथ होता है, सेल्स का आ, मतलब एक एनर्जी मिलती है, तो उसका जो आ, सेल का एनर्जी सोर्स है वो ग्लूकोज है। फिर ये ग्लूकोज हमें ब्लड से मिलती है। हमने कोई भी आ, खाना खाया या पानी पिया या कुछ भी लिक्विड लिया जिसमें हमारे कार्बोहाइड्रेट्स और हमारे प्रोटीन और हमारे फैट ये हमारी बॉडी के अंदर जाते हैं। तो जो हमारे प्रोटीन बॉडी के अंदर जाते हैं वो हमारे अमीनो एसिड में टूट जाते हैं, और हमारे जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं वो हमारे ग्लूकोज में टूट जाते हैं, ग्लूकोज में टूट जाता है, और उसके बाद जो हमारा फैट है वो फैटी एसिड में टूट जाता है। उसके बाद फर्स्ट हमारी ग्लूकोज जो है वो हमारे सेल के लिए रिक्वायरमेंट होती है, और हमारे ग्लूकोज मतलब आती कहाँ से, वो हमारे ब्लड से आती है। और ब्लड में हम कहाँ से आती है, तो जो भी हम खाना खाते हैं या कुछ पीते हैं तो हमारी कार्बोहाइड्रेट्स हमारी बॉडी के अंदर जाता है जो ग्लूकोज में टूट जाता है, और ग्लूकोज में टूटने के बाद वो हमारे ब्लड में मिक्स हो जाता है, और ब्लड में मिक्स होने के बाद हमारा ग्लूकोज लेवल हाई हो जाता है। <clears throat> सपोज़ हमने कुछ भी कार्बोहाइड्रेट्स का लिया, जब हमारी ग्लूकोज ज़्यादा हाई हो जाती है <clears throat> तो उस हाई करने के लिए जो हमारा ये ग्लूकोज है इस सेल के अंदर अगर हमारा ग्लूकोज चला जाता है तो हमारा ग्लूकोज लेवल हाई नहीं होता है। तो ये सेल को अंदर ग्लूकोज कौन करता है, वो हमारा इंसुलिन करता है। एक हमारा Sugar का हार्मोन्स होता है इंसुलिन। तो इंसुलिन यहाँ पे आके क्या करता है, सेल को बोलता है आप अपना गेट खोलो। तो सेल यहाँ से अपना गेट खोलता है और इंसुलिन धक्का देके ग्लूकोज को सेल के अंदर कर देता है, जिससे हमारी ग्लूकोज मेंटेन हो जाती है। फिर हमारी बात करते हैं कि हमारा इंसुलिन क्या है, तो इंसुलिन हमारा पैनक्रियाज से आता है।
पैनक्रियाज इंसुलिन को रिलीज़ करता है। तो ये एक हमारी डायबिटिक की साइकिल है जो कंटिन्यू हमारी बॉडी में होता रहता है। हमारे सेल को ग्लूकोज की ज़रूरत है और ग्लूकोज हमारी बॉडी में ब्लड में होता है जो हम खाते हैं पीते हैं उसके ज़रिए, और वो जब हाई हो जाता है तो इंसुलिन आता है और इंसुलिन बोलता है कि अब मैं आ गया हूँ, और फिर सेल बोल को बोलता है कि अब तू अपना गेट खोल। और जब इंसुलिन आ जाता है फिर सेल ग्लूकोज को पुश करता है और सेल के अंदर कर देता है। और पैनक्रियाज ये रिलीज़ कब करता है? जब ब्लड की ग्लूकोज हाई हो जाती है। जब ब्लड में ग्लूकोज हाई हो जाती है तो ब्लड पैनक्रियाज को मैसेज पास करता है कि पैनक्रियाज तुम ग्लूको इंसुलिन को रिलीज़ करो। और जब इंसुलिन रिलीज़ हो जाता है फिर जो हमारे सेल के अंदर मतलब जो ग्लूकोज है वो सेल के अंदर पहुंच जाती है। तो ये एक साइकिल होती है, ये एक प्रोसीजर होता है। अब हम जानते हैं कि Sugar हाई कैसे हो जाती है या डायबिटिक कैसे हो जाती है। तो फर्स्ट हम जानेंगे अगर इंसुलिन हमारा प्रॉपर काम नहीं कर रहा है, इंसुलिन अगर हमारा रिलीज़ नहीं होगा जो हमारे ग्लूकोज को सेल के अंदर कर पाए, ढकेल पाए, तो फिर हमारा ये ग्लूकोज लेवल बॉडी में हाई हो जाएगा। सेकंड लेवल कि हमारा जो पैनक्रियाज ब्लड में जो ग्लूकोज हाई हो गई है उसके लिए जो पैनक्रियाज ब्लड पैनक्रियाज को मैसेज पास कर रहा है कि मुझ में ग्लूकोज बढ़ गई है और आप अपना इंसुलिन रिलीज़ करो, तो वहाँ पे पैनक्रियाज उसकी बात को इग्नोर करता है और पैनक्रियाज जो है ईगो हर्ट हो जाता है कि जब मैं अपनी मैं अपनी इंसुलिन तुझे नहीं देने वाला हूँ, तो उस कंडीशन में पेशेंट को डायबिटीज हो जाती है। सेकंड, या फिर पैनक्रियाज में कोई प्रॉब्लम हो जाए, वो जो इंसुलिन रिलीज़ नहीं कर पाए, तो अगर इसमें कुछ प्रॉब्लम होगी तो ये इंसुलिन रिलीज़ नहीं कर पाएगा, और जब इंसुलिन रिलीज़ नहीं होगी तो ये ग्लूकोज सेल के अंदर नहीं जाएगी, और जब ग्लूकोज सेल के अंदर नहीं जाएगी तो जो ग्लूकोज लेवल है ये हमारी बॉडी में हाई हो जाएगा, जिससे हम डायबिटिक पेशेंट हो जाएंगे और फिर हमें जो भी ग्लूकोज के सिम्टम्स हैं वो सारे होने लगेंगे। तो ये फ्रेंड्स ऐसे हमारी एक साइकिल होती है जिसकी वजह से हम डायबिटिक हो जाते हैं या डायबिटिक होती कैसे है। डायबिटिक के सिम्टम्स की बात करें तो जैसे हमने आपको बताया था कि इसमें पेशेंट को जो यूरिन है बहुत जल्दी जल्दी पास होता है और पेशेंट को बहुत भूख लगती है, हर वक्त उसको फील होता है कि मुझे भूख लग रही है, every time like this hungry. और उसके बाद पेशेंट को बहुत प्यास लगती है, वो पानी भी बहुत जल्दी जल्दी पीता है। पेशेंट को जॉइंट्स पेन और बॉडी में मतलब कोई एक्टिविटी नहीं होगी, बॉडी डल रहेगी, ये सारे सिम्टम्स होते हैं। और भी काफ़ी पेशेंट का जो देखने के विज़न हो जाता है वो विज़न भी ब्लर हो जाता है, मतलब उसकी नज़र हल्की हो जाती है और ब्लड में Sugar का लेवल हाई हो जाता है। और उसके किडनी को भी जब Sugar हमारी ज़्यादा हाई होती है तो पेशेंट की किडनी का पे भी इफेक्ट पड़ता है। और मोस्टली फीमेल्स में देखा जाता है कि जब यूरिन जल्दी जल्दी पास आउट होता है और ज़्यादा उनके यूरिन में Sugar पास आउट होती है तो उनको वजाइनल इन्फेक्शन भी हो जाता है। तो ये हमारे डायबिटिक के सिम्टम्स थे। तो I hope फ्रेंड्स आपको Sugar के बारे में पता चला हो कि ये कैसे होती है। उसके बाद हम देखने वाले हैं जो हमारे डायबिटिक के लिए टेस्ट होते हैं। तो फर्स्ट हम जानेंगे डायबिटिक की जो फास्टिंग ब्लड Sugar की नॉर्मल रेंज होती है वो 80 से 110 होती है, और जो हमारी पीपी खाना खाने के 2 घंटे के बाद वाली Sugar होती है उसकी नॉर्मल रेंज 90 से 140 तक होती है। रैंडम ब्लड Sugar की हमारी नॉर्मल रेंज 90 से 140 तक हो सकती है। तो HbA1c पहले हम बात करते हैं। HbA1c एक वह टेस्ट है जो हमारे Sugar पेशेंट डायबिटिक हो ज़्यादा लंबे टाइम से, तो हम उसका एक डायबिटिक ग्लूकोज लेवल हमारा पर डे ऑन एवरेज कितना आता है, इसलिए हम चेक करते हैं। और आपने मोस्टली सुना होगा कि HbA1c test करने से B four three to four month की डायबिटिक हमें पता चल जाती है। तो आइए मैं आपको बताता हूँ वो कैसे पता चलती है। <clears throat> हमारे RBC होता है, RBC की जो लाइफ साइकिल होती है वो 90 से RBC की लाइफ साइकिल जो 90 से 120 दिन की होती है। तो हमारा जो HbA1c है वो RBC की सरफेस के ऊपर जो हमारे प्रोटीन और ग्लूकोज होते हैं उसकी सहायता से ये टेस्ट हमें बताता है कि पेशेंट को आज से 2 या 3 महीने पहले तक उसको कितनी Sugar रह चुकी है, क्योंकि जो RBC की लाइफ साइकिल होती है वो 90 से एक सौ बीस, एक सौ बीस दिन तक होती है। उसी आधार पे हमारा HbA1c test हमें बताता है कि हमारे पेशेंट की जो डायबिटिक है वो अब से 3 महीने पहले या 4 महीने पहले ये कितनी थी। उसके बाद जो हमारा ब्लड Sugar फास्टिंग है, ब्लड Sugar रैंडम है, ब्लड Sugar पीपी है, ये हमारे लेबोरेटरी में टेस्ट किए जाते हैं। इस टेस्ट के लिए हमारे पास ग्लूकोज का रिएजेंट होता है, ग्लूकोज का रिएजेंट होता है जो हमको लैब में एक 1000 माइक्रोलीटर लेना होता है और हमें 10 माइक्रो हमारा सीरम लेना होता है। तो हमें 1000 माइक्रोलीटर रिएजेंट लेना है और सीरम हमें 10 माइक्रो लेना है। इस, इस टेस्ट को 10 मिनट के लिए इंक्यूबेशन करते हैं और ये हमारे तीनों टेस्ट इसी सेम प्रोसेस से हम लेबोरेटरी में चेक करते हैं। उसके बाद आता है gtt, ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट। ये जो हम डॉक्टर्स की दुकान पे देखा होगा या कहीं इमरजेंसी के लिए हम एक फिंगर में निडल लगा के और एक मशीन से वो टेस्ट कर लेते हैं, वो ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट होता है जो हम इमीडिएटली कर लेते हैं। और इस ये हमारा जो टेस्ट है इसकी वैल्यू को हम कभी भी नोट डाउन नहीं कर सकते क्योंकि ये एज अ शॉर्ट टाइम के लिए उसी टाइम की रीडिंग होती है। तो ये हमारे डायबिटिक के टेस्ट होते हैं। उसके बाद ये हमारी नॉर्मल रेंज होती है और ग्लू फास्टिंग ब्लड Sugar पीपी हमें करने के लिए 1000 रिएजेंट चाहिए होता है। 10 माइक्रो सिंपल सैंपल लेने के बाद 10 मिनट का इंक्यूबेशन करने के बाद हम मशीन में पिला देते हैं तो हमारी डायबिटिक Sugar की रिएजेंट आ जाती है। और हमारा HbA1c जो है, HbA1c हमें करने के लिए RBC पे डिपेंड होता है। RBC की लाइफ साइकिल जो वन ट्वेंटी, नब्बे से 120 दिन की होती है उसके आधार पे हमारा HbA1c आ जाता है। तो फ्रेंड्स मैंने आज आपको एक्सप्लेन किया HbA1c, I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा।
और ग्लूकोज कैसे होता है, क्यों होता है, उसके सिम्टम्स, ये सब चीज़ें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो और वीडियो आपको अच्छे समझ आई है तो लाइक कीजिए, सपोर्ट कीजिए। और फ्रेंड्स, अभी तक आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.